आज हम ओट्स से बहुत ही हेल्दी और टेस्टी cheela बनाकर तैयार करेंगे। ये cheela काफ़ी सॉफ्ट बनता है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Tasty Veg Food पर। ओट्स का cheela बनाने के लिए हम पैन में एक कप ओट्स लेंगे। ये प्लेन ओट्स हैं। अब हम इन्हें चार से पाँच मिनट तक लो टू मीडियम फ्लेम पर रोस्ट कर लेंगे। इन्हें रोस्ट करने से ये आसानी से पिस जाएँगे और cheela का स्वाद भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा। देखिए, इन्हें रोस्ट करते हुए अब मुझे लगभग पाँच मिनट हो चुके हैं। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इन्हें थोड़ा ठंडा कर लेंगे। ओट्स के थोड़ा ठंडा होने के बाद हम इन्हें मिक्सर के जार में डालकर इसका पाउडर तैयार कर लेंगे। देखिए, मैंने इसे पीस लिया है। अब हम इसे एक बाउल में निकाल लेंगे। अब इसमें टू टेबलस्पून बेसन और टू टेबलस्पून सूजी ऐड करेंगे। इससे cheela में अच्छी बाइंडिंग आएगी। अब हम इसमें वन फोर्थ कप ग्रेट किया हुआ गाजर, वन फोर्थ कप बारीक कटा हुआ प्याज, वन फोर्थ कप बारीक कटा हुआ टमाटर ऐड करेंगे। यहाँ पर आप सब्जियाँ अपने पसंद के हिसाब से ऐड कर सकते हैं। अब मैं इसमें आधा चम्मच कद्दूकस किया हुआ अदरक, एक चम्मच बारीक कट की हुई हरी मिर्च और काफ़ी सारा हरा धनिया ऐड कर रही हूँ। अब मसालों में इसमें आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच जीरा और आधा चम्मच अमचूर पाउडर ऐड करेंगे। आप चाहें तो यहाँ नींबू के रस का या चाट मसाला का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अब इसमें आधा चम्मच नमक और एक चौथाई कप दही ऐड करेंगे। अगर आपके पास दही नहीं हो तब भी आप इसे बना सकते हैं, बिना दही के भी ये काफ़ी टेस्टी लगते हैं। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करेंगे और इसे मिक्स करते हुए इसका बैटर बना लेंगे। देखिए, मैंने cheela के लिए बैटर बनाकर तैयार कर लिया है। अब हम इसे ढककर लगभग पंद्रह से बीस मिनट तक रेस्ट करने देंगे। देखिए, अब बैटर को रेस्ट करते हुए अब लगभग बीस मिनट हो चुके हैं। देखिए, अब सूजी ने सारा पानी सोख लिया है और बैटर काफ़ी गाढ़ा हो गया है। अब हम इसमें थोड़ा पानी ऐड करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए, अब cheela के लिए बैटर बिल्कुल तैयार है। इसकी कंसिस्टेंसी हमें इस तरह से रखनी है। अब हम गरम तवे पर थोड़ा ऑयल डालकर इसे अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। अब एक चम्मच बैटर लेंगे और इसे हल्के हाथों से फैला लेंगे। इसे सभी ओर फैलाते हुए आप इसे अच्छा सा गोल शेप दे दें। हम इस cheela को थोड़ा मोटा ही फैलाएँगे, बहुत ज़्यादा पतला नहीं फैलाएँगे। अब हम cheela को ऊपर से अच्छे से ड्राई होने तक पकने देंगे। देखिए, अब cheela ऊपर से काफ़ी ड्राई हो चुका है। अब हम इसके ऊपर आधा चम्मच ऑयल डालकर अच्छे से फैला देंगे। अब इसे पलट देंगे और इस तरह से हल्का सा दबाते हुए सेक लेंगे।
कुछ देर के बाद हम दूसरी साइड पर भी थोड़ा सा ऑयल डालेंगे और इसे अच्छे से फैला देंगे। अब इसे पलट कर दूसरी साइड से भी कुछ देर के लिए सेक लेंगे। देखिए, अब cheela दोनों ही साइड से अच्छे से पक चुका है। अब हम इसे निकाल लेंगे। ये cheela कम ऑयल में बना हुआ है और काफ़ी हेल्दी है। साथ ही ये खाने में बहुत बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें और अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।